हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप? आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल GHAR KI RASOI WITH SUNEETI SARKAR में। आज हम आप सभी के लिए एकदम डिफरेंट तरीके से ब्रेड के कटलेट बनाने की रेसिपी शेयर करूँगी, जो इतने ज़्यादा टेस्टी हैं और क्रंची हैं, जिसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है और बहुत ही कम इंग्रेडिएंट की इसमें ज़रूरत होती है। ये कटलेट आज हम एकदम डिफरेंट तरीके से बनाएँगे और ये इसकी साउंड सुनिए, देखिए कितना क्रंची आवाज़ आ रही है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स और फैमिली में। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। पास में एक बेल है, उसे ऑल पे कर दें ताकि जब भी हम अपनी वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और हाँ, इस वीडियो में आज हम ब्रेड क्रम्स किस तरह से बना सकते हैं वो भी हम दिखाएँगे। तो फ्रेंड्स, अब देर नहीं करते हैं और कटलेट बनाना शुरू करते हैं। तो कटलेट बनाने के लिए हमने यहाँ पे ली है एक पैकेट ब्रेड और ब्रेड की किनारियों को हमने काट देना है और जो ऊपर नीचे की ब्राउन वाली ब्रेड होती है उसको भी अलग रखना है। इसका क्या करना है हम आगे बताते हैं। तो पहले हम ब्रेड की सारी किनारियाँ काट लेते हैं, उसको हमें फेंकना नहीं है। तो ये लीजिए, सारी ब्रेड की किनारियाँ काट ली हैं और ये जो किनारियाँ हैं, जो ब्राउन कलर के किनारे होते हैं, इसको हम बना लेंगे ब्रेड क्रम्स। तो मिक्सी के जार में इसको हमने सारा डाल लिया है तोड़कर और इसको हम ग्राइंड कर लेंगे बारीक। ये देखिए हमने ग्राइंड कर लिया है और गैस ऑन करके हमने कढ़ाई चढ़ा दी है। उसी में ये ब्राउन वाले पार्ट जो हमने ग्राइंड किया है कढ़ाई में डाल देंगे और उसको हम रोस्ट कर लेंगे। चलाते हुए मीडियम गैस पर इसे रोस्ट करना है। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, ब्रेड क्रम्स को हमने रोस्ट कर लिया है। तो गैस की फ्लेम को हमने बंद कर दिया है। तो फ्रेंड्स, फिर से उसी जार को ले लेंगे और जो हमने वाइट वाली ब्रेड काट के रखी है और उसकी किनारियाँ निकाल दी हैं, उस ब्रेड को तोड़ लेंगे और ग्राइंडर में रख के उसको बारीक पाउडर बना लेंगे। तो ये देखिए बारीक पाउडर बन गया है इसका, बिल्कुल बारीक हो गया है। तो इसको बर्तन में निकाल लेंगे और बाकी की ब्रेड भी हम इसी तरह से ग्राइंड कर लेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, सारी ब्रेड ग्राइंड कर ली हमने और इसको एक प्लेट में हमने निकाल लिया है। ये कटलेट हम चार लोगों के हिसाब से बना रहे हैं। अगर आप इससे कम बनाते हैं या ज़्यादा लोगों के लिए बनाना है तो आप ब्रेड को उसी के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये हमने सात आलू लिए हैं, बॉयल करके छील लिए हैं इसको, और इसको हम अब मैशर की मदद से मैश कर लेंगे। अगर आपके पास मैशर नहीं है तो आप इसे कद्दूकस कर सकते हैं या कटोरी की मदद से भी इसको आलू को बारीक मीन सकते हैं। और ये हमने कुछ सब्जियाँ ली हैं। एक गाजर को कद्दूकस कर लिया है, शिमला मिर्च को बारीक काट लिया है, दो मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक चॉप कर लिया है, एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का उसको हमने बारीक काट लिया है, एक मुट्ठी धनिया को भी बारीक काट लिया है, एक हरी मिर्च को हमने बारीक काट लिया है। तो अब मैश किए हुए आलूओं में कुछ मसाले ऐड कर देते हैं। तो सबसे पहले हमने डाला है chilli flakes, one teaspoon roasted जीरा पाउडर और वन टीस्पून चाट मसाला, वन टीस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं।
तो आलूओं में सारा मसाला पड़ गया है तो इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और अब हम डालेंगे हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर। इससे बहुत ही बढ़िया कलर आता है और ये एंटीबायोटिक होता है तो ये ऐसे भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो इसको भी डालकर अच्छे से आलू में मिक्स कर देंगे और अब हम इसमें डालेंगे जो हमने सब्ज़ियाँ काट के रखी हैं ना, उसको भी इसी में हम डाल देंगे। तो सबसे पहले हम इसमें गाजर डाल रहे हैं और उसके बाद हमने जो शिमला मिर्च काटा है उसको भी इसी में डाल देंगे।
और अब इसमें जो हमने प्याज काटा है बारीक उसको भी डाल देंगे और धनिया की पत्ती जो हमने काट के रखी है उसको भी पलट देंगे और अदरक मिर्चे को भी आलू में डाल देंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, आलू में सारी चीज़ें पड़ गई हैं तो इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे चम्मच की मदद से या हाथों की मदद से सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये लीजिए आलू में सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं और इसको हम रख देंगे साइड में और अब लेंगे दूसरा बर्तन। तो हमने यहाँ पे लिया है कटोरा और उसमें जो हमने ब्रेड को ग्राइंड करके रखा है ना, उसको हम इस बर्तन में पलट देंगे। आप इसकी जगह बाउल या प्लेट किसी में भी आप इसको ले सकते हैं। वन टीस्पून इसमें ब्रेड में नमक डालेंगे और नमक डालने के बाद इसको हम एक नॉर्मल रूम टेम्परेचर का दूध लेंगे आधी कटोरी और उससे इस ब्रेड को मिक्स करेंगे। थोड़ा थोड़ा दूध डालते जाएँगे और ब्रेड क्रम्स को अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। बहुत ही थोड़ा थोड़ा डालना है, नहीं तो ये ब्रेड क्रम्स गीले हो जाएँगे। तो चम्मच को अब हम अलग हटा देंगे और हाथों की मदद से इसे एक सॉफ्ट डो की तरह तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स ये लीजिए ब्रेड क्रम्स एकदम डो की तरह तैयार हो गया है। तो हाथों में थोड़ा सा घी लेंगे और उसको डो में हर तरफ़ से लगा देंगे। तो ये देखिए साइड में रखा हुआ दूध, आधी कटोरी दूध लिया था और इतना सा दूध बच गया है। तो ये लीजिए सॉफ्ट सा डो लगकर तैयार हो गया है। तो इसको हम रख देंगे ढककर साइड में और अब एक कटोरी लेंगे, उसमें दो टेबल स्पून हम कॉर्न फ्लोर लेंगे।
इसको हमें पानी से एक पतला घोल बनाकर तैयार करना है। तो फ्रेंड्स, ब्रेड और आलू से ये बहुत ही डिफरेंट सा कटलेट बनकर रेडी होता है, जिसे हम मेहमानों के आने से पहले बनाकर रख लें और जब भी मेहमान आए तो, तो कटलेट पहले से बने होंगे तो आप इसे आसानी से डीप फ्राई करके मेहमानों के आगे दे सकते हैं। यकीन मानिए मेहमानों को इतने क्रंची और क्रिस्पी कटलेट खिलाएँगे ना तो मेहमान भी आपसे इसकी रेसिपी पूछेंगे। ये जो आलू का हमने पेस्ट बना के रखा है उसमें से चम्मच की मदद से छोटी छोटी लोइयाँ निकाल लेंगे और उन लोइयों को हाथों की मदद से दोनों हाथों से गोल गोल करेंगे और एक टिक्की की तरह आकार देते हुए आलू की सारी टिक्कियाँ पहले से ही तैयार कर लेंगे। इससे कटलेट बनाने में बहुत ही ज़्यादा आसानी होगी।
तो ये लीजिए सारी टिक्कियाँ आलू की बनकर तैयार हो गई हैं। तो इसको हम रख देते हैं साइड में और चलते हैं दूसरी तरफ। तो ये लीजिए कटलेट बनाने के लिए ब्रेड का जो हमने डो तैयार किया था वो भी एकदम रेडी है।
तो चाकू की मदद से इसको दो पार्ट में कर लेते हैं और दो पार्ट में करने के बाद इसको राउंड करते हुए हाथों की मदद से इसको चके पे रख लेंगे और इसकी लोइयाँ काट लेंगे। एक नाप की लोइयाँ काटनी है और जिस तरह से हम वीडियो में दिखा रहे हैं उतनी बड़ी बड़ी इसकी लोइयाँ आप चाकू की मदद से कट कर लें। तो फ्रेंड्स, ये लीजिए सारी लोइयाँ कट कर तैयार हो गई हैं। तो इसमें से हम एक लोई उठाएँगे और इसको हाथों की मदद से एक कटोरी की तरह तैयार करेंगे। जिस तरह से कचौड़ी के लिए कटोरी बनाते हैं, ठीक उसी तरह से ब्रेड की लोई लेंगे और इसको कटोरी की तरह बना लेंगे, फैला लेंगे। और जो टिक्की हमने आलू की तैयार की है उस ब्रेड में रखने के बाद ब्रेड को साइड से दबाते हुए उसको बंद कर देंगे। आलू की टिक्की दिखनी नहीं चाहिए, इसलिए ब्रेड से उसको एकदम से ढक देंगे जिस तरह से वीडियो में दिखा रहे हैं। ठीक उसी तरह से हमें आलू की टिक्की को बंद करना। तो ये लीजिए, बिल्कुल बढ़िया सी लोई बनकर तैयार हो गई है। तो ये कितना बढ़िया कटलेट बनकर तैयार हुआ है और किस तरह से इसको हम क्रिस्पी कर सकते हैं वो भी हम आगे दिखाएँगे। इसी तरह से हम दूसरा कटलेट भी तैयार करेंगे। तो हाथों में थोड़ा सा घी लगा लेंगे जिससे वो चिपके नहीं और इसको हम कटोरी की तरह बना लेंगे ठीक उसी तरह से। और आलू की टिक्की रखने के बाद इसको ब्रेड से हम लॉक कर देंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड, दूसरा कटलेट भी हमने आपको तैयार करके दिखा दिया है। तो इसी तरह से हम सारे कटलेट बनाकर रेडी कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, कितना बढ़िया प्यारा सा कटलेट बनकर रेडी हुआ है। तो ये सारे कटलेट पहले से अगर हम रेडी कर लेते हैं तो कटलेट को जब हम डीप फ्राई करें या इसको हम नॉर्मल फ्राई करते हैं तो उसको बनाने में हमें परेशानी नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, ये अभी इतनी सी आलू की टिक्कियाँ बची हुई हैं और डो भी बचा हुआ है, तो उसको भी हम इसी तरह से कटलेट को रेडी कर लेंगे। तो जितनी कटलेट रेडी हो गए हैं उसको हम फ्राई करने के लिए रेडी कर लेते हैं। तो अब हम उसके लिए जो हमने कॉर्नफ्लोर घोल के रखा था उसको उठाते हैं और चम्मच से पहले उसको हम अच्छे से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे ताकि कॉर्नफ्लोर जो नीचे बैठ जाता है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। तो फ्रेंड्स, कटलेट को प्लेट से उठाएँगे और कॉर्नफ्लोर में डिप करेंगे। एक हाथ से डिप करके उठाएँगे और दूसरे सूखे हाथ से ब्रेड क्रम्स को कटलेट पे डालेंगे, जिससे वो अच्छे से उसको कवर कर देंगे ताकि ब्रेड क्रम्स उसमें चिपक जाए। और पलट कर फिर से उसी उसी प्रोसेस को करेंगे और कटलेट पर अच्छे से ब्रेड क्रम्स को चिपका देंगे और इसको अच्छे से चिपकाने के बाद उठाकर प्लेट में वापस रख लेंगे। तो ये देखिए अच्छे से ब्रेड क्रम्स चिपक गए हैं। तो इसको उठाकर हम थोड़ा सा हल्का सा हाथों की मदद से एक्स्ट्रा ब्रेड क्रम्स जो लगे हैं उसको झाड़ देंगे और झाड़ने के बाद कटलेट को वापस प्लेट में रख लेंगे। ठीक इसी प्रोसेस से दूसरे कटलेट को भी हम रेडी करेंगे। एक हाथ से कटलेट को कॉर्नफ्लोर में डिप करेंगे और दूसरे हाथ से हम ब्रेड क्रम्स लगाते हैं। तो इससे बहुत ज़्यादा उलझन नहीं होती है, जो हाथ फंस जाते हैं, चिप सारा हाथों में लग जाता है ब्रेड क्रम्स। इस तरह से अगर आप करते हैं तो ब्रेड क्रम्स आपके हाथों में नहीं लगने पाएगा।
और एक हाथ गीला रखें और एक हाथ सूखा रखें। तो ये देखिए तो कटलेट पे ब्रेड क्रम्स लग गए हैं। इसी तरह से हमने सारे ब्रेड क्रम्स कटलेट में लगा लिए हैं और ये रेडी हो गए हैं। तो इनको रेडी हो गए तो थोड़ी देर के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। तब तक गैस ऑन करके हम एक कढ़ाई चढ़ा देते हैं और कढ़ाई में हम डालेंगे मस्टर्ड ऑयल। डीप फ्राई करने के लिए आप अगर मस्टर्ड ऑयल ना यूज़ करना चाहें तो इसकी जगह आप रिफाइंड का यूज़ भी कर सकते हैं। तो हमने इसमें मस्टर्ड ऑयल डाला है और मस्टर्ड ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो ये देखिए मस्टर्ड ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है और गैस की फ्लेम फुल थी तो हमने मीडियम करने के बाद कटलेट जो रेडी किए हैं उसको एक एक करके बहुत ही आराम से इसमें कटलेट को डालेंगे। जितने कटलेट एक बार में ऑयल में आ जाए उतने ही कटलेट हमें इसमें ऑयल में डालने हैं। तो हम यहाँ पर चार कटलेट एक साथ डाल रहे हैं और ऑयल को थोड़ा-थोड़ा स्पैचुला से कटलेट के ऊपर डालेंगे ताकि जो कटलेट पे तेल पड़ जाएगा तो ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाएँगे। तो ऑयल में कटलेट डालने के बाद थोड़ी देर इसको पड़ा रहने देंगे पाँच मिनट। उसके बाद इसको हल्के हाथों से स्पैचुला से पलट देंगे। तो ये देखिए हमें थोड़ी देर हो गई है कटलेट को डाले हुए, तो इसको स्पैचुला की मदद से इसको हम पलट देंगे ताकि दूसरी तरफ से भी अच्छे से सिक जाए। कटलेट को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है। कटलेट को थोड़ी देर ऑयल में इसी तरह से पड़ा रहने देंगे। उसके बाद थोड़ी देर के बाद हमें कटलेट को पलट देना है ताकि दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन से हो जाएं। तो ये लीजिए कटलेट एकदम रेडी हो गए हैं, अच्छे से डीप फ्राई हो गए हैं। तो इसको हम निकाल लेते हैं बड़े से छन्ने में, जिससे एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो निकल जाएगा। थोड़ी देर इसी तरह से कढ़ाई के ऊपर इसको रखेंगे जिससे एक्स्ट्रा ऑयल जो होगा वो निकल जाता है। तो फ्रेंड्स ये लीजिए कटलेट का एक्स्ट्रा ऑयल निकल गया है और इसको अब हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं और बाकी के कटलेट भी हम इसी तरह से डीप फ्राई कर लेंगे। तो गैस की फ्लेम को हमने फिर से फुल कर दिया था जब हमने कटलेट निकाला था। कटलेट डालते समय गैस की फ्लेम को मीडियम कर दिया है। तो ठीक उसी तरह से फिर से हमने कटलेट को डीप फ्राई करके निकाल लिया है प्लेट में। जब हम कटलेट डालते हैं उस समय गैस की फ्लेम को फुल रखें और कटलेट डालने के बाद गैस की फ्लेम को मीडियम कर दें, इससे कटलेट अंदर तक अच्छे से सिक जाता है। तो फ्रेंड्स ये लीजिए कटलेट रेडी है खाने के लिए। आप इसे ब्रेकफास्ट में या शाम को टी टाइम भी इसे बनाकर खा सकते हैं। तो ये लीजिए एक हम आपको कट करके दिखाते हैं तो कितनी बढ़िया क्रिस्पी सी आवाज़ आ रही है। तो ये सच में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बने और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बने हैं। इस नाश्ते को आप ज़्यादा से ज़्यादा बनाएं, नहीं तो कम पड़ जाएगा। तो जो हमने कटलेट काटा है वो हम आपको पास से दिखाते हैं कितना बढ़िया इसमें आलू भरा हुआ है और बहुत ही बढ़िया ये कचौड़ी की तरह कटलेट बनकर रेडी हुआ है। तो आपको अगर ये मेरी रेसिपी पसंद आई है तो आप मेरे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स और फैमिली में इसे शेयर करें। और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
और बेल आइकन को ऑल पे कर दें ताकि जब भी हम अपनी वीडियो अपलोड करें वो आपको सबसे पहले मिल सके। मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।